तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy 4th semester pharmacognosy में यूनिट नंबर फिफ्थ, और यूनिट नंबर फिफ्थ के लास्ट लेक्चर में हमने प्रोटीन एंड एंजाइम को कंप्लीटली कवर किया था, जहां पर हमने जिलेटिन, कैसिन, पेपेइन, ब्रोमेलिन सारे प्रोटीन एंड एंजाइम को कवर किया था। हमने देखे थे उनके बायोलॉजिकल सोर्स, उनकी प्रिपरेशंस, उनके एवेल्युएशन टेस्ट, उनका preservation, storage and therapeutic use. साथ ही साथ हमने इसी लेक्चर में उनकी कमर्शियल यूटिलिटी देखी थी कि हमारे फार्मास्यूटिकल सिस्टम में वो किस तरह से हेल्पिंग टूल की तरह काम आते हैं। जैसा कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बोला हुआ है, यहाँ पर जो एड्स लिखा हुआ है उसका मतलब होता है हेल्पिंग टूल। ठीक है, तो ये तो लास्ट लेक्चर की बातें हो गई। अब आज के इस लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं lipids को। ठीक है, lipids की डिटेल स्टडी करेंगे, lipids होते क्या हैं, साथ ही साथ castor oil, chaulmoogra oil, wool fat and bees wax, इन सबको डिटेल स्टडी करेंगे। इन सभी का हम सोर्स देखेंगे, प्रिपरेशन देखेंगे, एवेल्युएशन देखेंगे, प्रिजर्वेशन देखेंगे, storage, therapeutic use and commercial utility as a pharmaceutical aid. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को, लिपिड को। यहां से आपको टू या फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बनता है। कई यूनिवर्सिटीज में जैसे एस पी पी यू, तो वहां पर थ्री मार्क्स का क्वेश्चन भी बनता है और कई यूनिवर्सिटीज में सेवन मार्क्स का भी। तो अगर फाइव या सेवन मार्क्स का क्वेश्चन बनता है तो दो आपसे कंपाउंड पूछे जाएंगे, और अगर सिर्फ टू मार्क्स का क्वेश्चन बनता है तो आपसे पूछा जाएगा castor oil का बायोलॉजिकल सोर्स क्या है, castor oil के यूजेस क्या हैं, castor oil की फैमिली क्या है, ये सब आपसे पूछा जाता है। या फिर आप castor oil को कैसे निकाल सकते हो प्लांट से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर। हर एक को डिटेल में देखेंगे, लेक्चर को ध्यान से सुनना, सारा सब कुछ यहीं याद हो जाएगा।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर अवेलेबल हैं, फर्स्ट सेमेस्टर से लेके फिफ्थ सेमेस्टर तक के, और जो भी आगे के लेक्चर है हम वो मेंशन करेंगे बहुत जल्द। अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप Telegram ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी और Telegram के पिन मैसेज में आपको सारे नोट्स यूनिट वाइज मेंशन किए हैं मैंने, तो एक सिंगल क्लिक में आप डाउनलोड कर सकते हैं। और जिससे फिर भी प्रॉब्लम आती है आप चेक कीजिए video how to download notes. चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो देखो, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। यहाँ पर आपको सबसे पहले हेडिंग दे रखी है लिपिड। लिपिड क्या होता है? तो देखो, the lipid are the organic compound which are made up of heterogeneous compound. Lipid क्या है? लिपिड एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ध्यान से सुनना, लिपिड एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि हेट्रोजीनस कंपाउंड से मिलकर बना है। हेटेरो का मतलब होता है डिफरेंट, तो डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड से मिलकर बना है, जैसे कि fat, ऑयल और वैक्स। तो हमने देखा लिपिड एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि हेट्रोजीनस कंपाउंड से मिलकर बना है, अलग-अलग तरह के कंपाउंड से मिलकर बना है, जैसे कि fat, ऑयल और waxes.
ठीक है, नेक्स्ट लाइन में आपको लिखा है these are soluble in oil, fat and alcohol. जो लिपिड होते हैं वो सॉल्युबल होते हैं ऑयल, fat और अल्कोहल में। तो ये डेफिनेशन काफी इजी हो गई आपके लिए कि लिपिड क्या है। लिपिड एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि तरह तरह के हेट्रोजीनियस कंपाउंड से मिलकर बना है, जैसे कि fat, ऑयल, वैक्स। और जो लिपिड होता है वो सॉल्युबल होता है ऑयल में, fat में, अल्कोहल में। चलिए लिपिड का फंक्शन देखते हैं। तो लिपिड क्या करता है, हमारी सेल को एनर्जी प्रोवाइड करता है। जो हमारी सेल होती है उसको एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है, लिपिड प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ लिपिड जो है act as a structure and component of cell membrane. हमारा जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होता है ना सेल मेम्ब्रेन का, सेल मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चरल कंपोनेंट कौन बनाता है, लिपिड बनाता है। साथ ही साथ लिपिड जो है प्रोटेक्ट करता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से। जैसे मान लीजिए ये सेल है, अब इस सेल के ऊपर कोई भी अटैक वगैरह होता है तो वो जो बाहर के एक्सटर्नल एनवायरनमेंट होते हैं उनसे प्रोटेक्ट करता है कौन, लिपिड। तो सेल को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करता है लिपिड। साथ ही साथ सेल का स्ट्रक्चरल कंपोनेंट बनाने का काम होता है लिपिड का। ठीक है, ठीक है सर, हमें यहाँ तक समझ में आ गया। अभी आगे चलते हैं। आगे है आपके पास क्लासिफिकेशन ऑफ lipids. तो देखो क्लासिफिकेशन ऑफ lipids में सबसे पहला है सिंपल लिपिड, जहां पर आपको एग्जांपल दे रखे हैं fat और वैक्स। उसके बाद है कंपाउंड लिपिड, जहां पर आपको एग्जांपल दे रखा है फॉस्फोलिपिड, ग्लाइकोलिपिड और लिपोप्रोटीन। तो सिंपल लिपिड में आता है fat और वैक्स, और कंपाउंड लिपिड में आता है फॉस्फोलिपिड, ग्लाइकोलिपिड, लिपोप्रोटीन। अभी हम करने वाले हैं इवेल्युएशन, मतलब हम पता लगाने वाले हैं कि जो हमारे पास सैंपल है, जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं और मैंने आपको सैंपल दे दिया और मैं आपसे पूछ रहा हूं कि बताओ ये सैंपल जो है लिपिड है या नहीं, तो फिर आप क्या करोगे, टेस्ट करोगे, और उस टेस्ट को हम क्या कहेंगे, इवेल्युएशन टेस्ट। इवेल्युएट करना, पता लगाना। तो हम सैंपल का पता लगाएंगे कि क्या ये जो सैंपल है ये लिपिड है या नहीं। तो सबसे पहला टेस्ट है आपका, ठीक है, साल्कोवस्की टेस्ट। अब इसका प्रोनाउंसिएशन अपने अकॉर्डिंग देख लेना, आपको वैसे भी स्पेलिंग ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले आपको क्या लेना है, सैंपल लेना है। जो आपने सैंपल लिया है उस सैंपल को आपको डिसॉल्व करना है क्लोरोफॉर्म में। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या लिया है, सैंपल लिया है, ये मैंने हाईलाइट कर दिया। सैंपल लेके मैंने क्लोरोफॉर्म के सॉल्यूशन में, ये जितना भी सॉल्यूशन है ये सारा क्लोरोफॉर्म का है, उस क्लोरोफॉर्म के सॉल्यूशन में मैंने सैंपल को रखा हुआ है। तो सबसे पहले आपको सैंपल लेना है जिसका आपको पता लगाना है, उस सैंपल को आपको डिसॉल्व कर देना है क्लोरोफॉर्म के सॉल्यूशन में। उसके बाद आपको क्या करना है, इक्वल वॉल्यूम में concentrated H two S O four add करना है। ठीक है सर, हमें समझ में आ गया कि सबसे पहले तो हम सैंपल लेंगे, उस सैंपल को हम डिसॉल्व कर देंगे क्लोरोफॉर्म के सॉल्यूशन में, और उसके बाद उसी सॉल्यूशन में हम ऐड करेंगे equal volume of concentrated H two S O four. तो देखो मैंने यहाँ पर भी वही लिखा है, सैंपल लो, डिसॉल्व करो क्लोरोफॉर्म में, उसके बाद उतना ही इक्वल वॉल्यूम आप कंसंट्रेटेड H two S O four का उसमें ऐड करो।
उसके बाद आपको क्या मिलेगा, उसके बाद आपको मिलेगा चेरी रेड कलर। तो अगर चेरी रेड कलर आता है, ये सब करने के बाद अगर चेरी रेड कलर आता है तो मुबारक हो, यहाँ पर लिपिड था। और अगर चेरी रेड कलर नहीं आता तो यहाँ पर सैंपल में कोई भी लिपिड नहीं था, ठीक है। उसके बाद है आपका लिबरमन टेस्ट। तो लिबरमन टेस्ट में आपको क्या करना है, सबसे पहले सैंपल लेना है, उस सैंपल को डिसॉल्व करना है क्लोरोफॉर्म में। तो वही आपने करा, सैंपल लिया, ठीक है, उस सैंपल को किसमें डाल दिया, क्लोरोफॉर्म के सॉल्यूशन में। अब वहां पर आपने क्या करा था, सिर्फ और सिर्फ H two S O four add किया था, ठीक है। अब यहां पर आपको क्या करना है, H two S O four तो ऐड करना है, साथ ही साथ कुछ ड्रॉप एसिटिक एनहाइड्राइड की भी ऐड करनी है। तो सबसे पहले आपने क्या करा, सबसे पहले हमने सैंपल लिया, सैंपल को क्लोरोफॉर्म में डिसॉल्व कर दिया। देखो सैंपल लिया, सैंपल को क्लोरोफॉर्म में डिसॉल्व कर दिया, कुछ ड्रॉप्स डाली एसिटिक एनहाइड्राइड की, कुछ ड्रॉप्स डाली कंसंट्रेटेड H two S O four की। उसके बाद क्या हुआ, सॉल्यूशन जो है रेड हुआ, थोड़े टाइम बाद वो ब्लू और फाइनली ब्लूइश ग्रीन हो जाता है। तो पहले रेड होता है, फिर थोड़ा थोड़ा ब्लू और फाइनली कैसा हो जाता है, ब्लूइश ग्रीन हो जाता है। तो अगर आपको finally bluish green colour obtained होता है, मतलब यहाँ पर लिपिड था। तो चलिए अब सिलेबस के अकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं। सिलेबस में आपको सबसे पहले Castor oil दे रखा है, फिर मोगरा, फिर wool fat और फिर bees wax आपको दे रखा है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर Castor oil लिया है। अब हमें क्या क्या देखना है, सबसे पहले हम देखेंगे Castor oil के सिनोनिम, मतलब Castor oil को और किस नाम से हम जानते हैं। तो अगर हिंदी में मैं बोलूं तो अरंडी का तेल, ऐसे बोलते हैं ना अरंडी का तेल, तो अरंडी का तेल मतलब Castor oil, ठीक है। या फिर आप बोल लीजिए कैस्टर बीन रिसिनस ऑयल, तो कैस्टर बीन रिसिनस ऑयल और वी कैन से अरंडी ऑयल, ठीक है। तो castor oil is also known as castor bean ricinus oil और अरंडी ऑयल, जिसका बायोलॉजिकल सोर्स है रिसिनस कम्युनिस। देखो जो सीड होते हैं ना, मान लीजिए एक पौधा है जिसका नाम है रिसिनस कम्युनिस, आरसी से मैंने लिखा। अब इस रिसिनस कम्युनिस के जो सीड होते हैं, रिसिनस कम्युनिस के जो सीड होते हैं उससे हमें Castor oil मिलता है। तो Castor oil हमें सीड से मिलता है, और कौन से सीड से, रिसिनस कम्युनिस के सीड से। तो रिसिनस कम्युनिस के सीड से हमें Castor oil मिलता है, ठीक है। अभी यहाँ पर देखो आपको फैमिली दे रखी है, जो Castor oil है उसकी फैमिली होती है यूफोर्बिएसी। ज्योग्राफिकल सोर्स मतलब Castor oil आपको कहाँ कहाँ मिलता है। तो देखो जो अरंडी का तेल है वो आपको थाईलैंड में देखने को मिलेगा, ब्राजील में देखने को मिलेगा, इंडिया में देखने को मिलेगा, रोमानिया में देखने को मिलेगा।
ठीक है, अब बात करें कि वो सीड जो है, जो हमने बोला कि रिसिनस कम्युनिस, उस सीड से हमें कैसे ऑयल मिलता है, हम उस सीड से कैसे ऑयल निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, castor oil is obtained from castor seed. आपको पता है कि यहाँ सीड से मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, फर्स्टली सीड कोट को रिमूव करना है। अब सीड कोट को कैसे रिमूव करोगे, क्रश करके। तो आपको सबसे पहले उस सीड को क्रश करना है, और क्रश किससे करोगे, ग्रूव्ड रोलर से। ठीक है, तो जो आपके पास ग्रूव्ड रोलर्स है उनको आप, उनसे आपको क्या करना है, क्रश करना है। और क्रश किसको करोगे, सीड को करोगे। तो जो आपके सीड है ना, कैस्टर सीड, जिससे आपको castor oil मिलेगा, उसको आपको क्रश करना है। क्रश किससे करोगे, रोलर से क्रश करोगे। उसके बाद क्रश करने के बाद आपको उसको एयर करंट में रखना है। एयर करंट मतलब बहने वाली हवा, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होंगे, उसके टेस्टास जो है वो रिमूव हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करा, सीड लिया, सीड को क्रश किया, क्रश किसमें किया, रोलर में किया। उसके बाद उसने आप, आपने उसको रख दिया एयर करंट में, जिससे उसके टेस्टास जो है रिमूव हो गए। अब वहां पर होता है कर्नल। अगर आपने प्लांट एनाटॉमी पढ़ी होगी बायोलॉजी क्लास इलेवेंथ में, तो वहां पर आपने कर्नल पढ़ा होगा। तो कर्नल वहीं का एक पार्ट है। तो the kernel are placed in oil expeller at room temperature and applying one to two ton of pressure. जो कर्नल हमें मिला है उसको हमने ऑयल एक्सपेलर पे रखा है रूम टेम्परेचर पे, और एक से दो टन प्रेशर वहां पर लगाया है। उसके बाद ऑयल को हमने फिल्टर किया और castor oil with one percent acidity is used for medicinal purpose. जो castor oil है अगर उसमें वन परसेंट एसिडिटी है या castor oil with one percent acidity are use for medicinal purpose. तो इस तरह से आपको castor oil को निकालना है। कैस्टर सीड लो, सीड को क्रश करो रोलर्स के थ्रू, फिर उसको एयर करंट में रखो ताकि टेस्टास रिमूव हो जाए। फिर जो कर्नल आएगा उसको ऑयल एक्सपेलर में रखो रूम टेम्परेचर पे एक से दो टन प्रेशर लगा के। उसके बाद ऑयल को फिल्टर कर लो, फाइनली आपके पास आ जाएगा ऑयल। और अगर castor oil में वन परसेंट एसिडिटी है तो वो मेडिसिनल पर्पज के लिए हमारे काम आता है। देखो यहाँ पर मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर दे रखे हैं कि आप कैसे पहचानोगे castor oil को। तो कलर होता है उसका yellow, odour odourless, taste nauseating, nature उसका विस्कस और ट्रांसपेरेंट लिक्विड होता है। अगर मैं सोल्यूबिलिटी की बात करूं तो जो हमारा अरंडी का तेल होता है, castor oil होता है, वो सोल्यूबल होता है वाटर में भी और क्लोरोफॉर्म में भी। नाउ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की बात करूं कि जो हम अरंडी का तेल निकालते हैं उसमें कौन-कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, तो उसमें आपको देखने को मिलेगा stearic acid, linolenic acid, ricinolic acid. ठीक है, कई तरह के आपको isoricinoleic, ricinoleic, linolenic and stearic acid, कई तरह के आपको केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट देखने को मिलेंगे castor oil के साथ और we can say अरंडी ऑयल के साथ।
Now next is evaluation. आप कैसे पता लगाएंगे कि वो castor oil ही है? तो इवेल्युएशन करने के लिए सबसे पहले आपको castor oil या फिर आप बोल लीजिए सैंपल, क्योंकि आपके पास तो सैंपल ही रहता है ना, तो सैंपल की रिएक्शन करानी है इक्वल वॉल्यूम ऑफ अल्कोहल के साथ। अल्कोहल को हम OH से लिख सकते हैं, तो सैंपल की रिएक्शन कैसे करानी है? इक्वल वॉल्यूम ऑफ अल्कोहल के साथ करानी है। तो अगर लास्ट में क्लियर सॉल्यूशन मिलता है तो आपका वहां पर castor oil प्रेजेंट है। तो ध्यान रखना, सैंपल लो, इक्वल वॉल्यूम ऑफ अल्कोहल डाल दो, जितना सैंपल उतना अल्कोहल मिक्स कर दो। उसके बाद अगर आपको क्लियर सॉल्यूशन मिलता है तो वहां पर क्या है? Castor oil प्रेजेंट है। ठीक है, अब इसकी प्रिजर्वेशन स्टोरेज आपको दे रखी है, तो देखो it is stored at temperature around 55 degree Fahrenheit to 75 degree Fahrenheit. Okay, uses की बात करूं, castor oil कहां कहां काम आता है, तो castor oil are used as a lubricant, ये तो आपको पता होगा। साथ ही साथ in the preparation of cosmetic, cosmetic की प्रिपरेशंस में भी काम आता है। जब आप फिफ्थ सेमेस्टर में आओगे तो वहां पर आपको ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट पढ़ना है, कॉस्मेटिक बनती कैसे है वो पढ़ना है, तरह तरह की कॉस्मेटिक्स पढ़नी है, वो भी फाइव फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग। तो ध्यान रखना, जो कॉस्मेटिक की प्रिपरेशन होती है उसमें कौन काम आता है? अरंडी का तेल या फिर आप बोल सकते हो castor oil, also having mild purgative activity. ठीक है, अब नेक्स्ट ऑयल आपको दे रखा है मोगरा ऑयल। तो देखो जैसा सीक्वेंस हमने castor oil में फॉलो किया था, सबसे पहले हमने सिनोनिम देखे थे, तो यहाँ पर भी मैंने मोगरा ऑयल के सिनोनिम यहाँ पर लिखे हुए हैं। साथ ही साथ उसका बायोलॉजिकल सोर्स मैंने लिखा हुआ है, ये भी आपको सीड से ही मिलता है। फैमिली इसकी मैंने लिखी हुई है। ज्योग्राफिकल सोर्स श्रीलंका है, थाईलैंड है, इंडिया है, इंडिया में भी कहाँ आसाम है, त्रिपुरा है। ठीक है, प्रिपरेशंस की बात करूं कि आपको कैसे मिलेगा ये ऑयल, तो सबसे पहले आपको सीड को लेना है। सीड को लेने के बाद उसको क्लीन करो, वॉश करो, ड्राई करो। देखो अगर आपने सीड लिया है ना, तो हो सकता है सीड के ऊपर कुछ मिट्टी हो, इम्प्योरिटी हो, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, उसको साफ करना पड़ेगा, क्लीन करना पड़ेगा, फिर उसको वॉश करना पड़ेगा और अच्छे से। और अगर वॉश किया है, उसे गीला किया है, तो उसे सुखाना भी पड़ेगा। तो सीड के ऊपर की इम्प्योरिटी हटाने के लिए हम वहां पर क्या करेंगे, उसे क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे और ड्राई करेंगे। तो ये आप हर किसी में कर सकते हो। जैसे castor oil में भी आपको लिखना है तो सबसे पहले आप यही लिखना कि आप सबसे पहले सीड लो, सीड को क्लीन करो, वॉश करो और ड्राई करो। ठीक है, फिर वहां से टेस्टा को आपको रिमूव करना है। क्या रिमूव करना है? टेस्टा को आपको रिमूव करना है। तो सीड लिया, क्लीन करा, वॉश किया, ड्राई किया, टेस्टा को रिमूव किया। टेस्टा को रिमूव करने के बाद क्या हुआ, kernel are crushed under pressure. जो कर्नल आया है टेस्टा को रिमूव करने के बाद सीड में से, उसको हमने क्या करा, क्रश कर दिया और प्रेशर लगा के क्रश किया, जिससे आपका ऑयल का फॉर्मेशन हो गया। तो इस तरह से ऑयल फॉर्मेशन होता है मोगरा वाला। यहाँ पर आपको कुछ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स दे रखे हैं, जैसे कलर दे रखा है येलो, ऑर्डर दे रखी है कैरेक्टरिस्टिक्स। देखो जहां पर आपको ऑर्डर और टेस्ट इन दोनों में कुछ नहीं लिखना आता हो तो आप एक वर्ड यूज कर सकते हो कैरेक्टरिस्टिक।
ये मैं ट्रिक बता रहा हूं आपको, ये वर्ड आप यूज कर सकते हो ऑर्डर में भी टेस्ट में भी। तो कोई भी कंपाउंड आ जाए तो आप लिख सकते हो ऑर्डर कैरेक्टरिस्टिक्स और टेस्ट भी कैरेक्टरिस्टिक्स। ये एक तरीका है जिससे आपकी लाइंस भी बच जाएगी और आपको नंबर भी मिल जाएंगे। यहाँ पर सॉल्युबिलिटी की बात करूं तो ये सॉल्युबल होता है अल्कोहल में, क्लोरोफॉर्म में, बेंजीन में। नेक्स्ट चलते हैं इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट। तो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट इसमें देखने को मिलते हैं जैसे आपका हाइड्नोकार्पिक या फिर आप बोल लो हिडनोकार्पिक एसिड, साथ ही साथ पामिटिक एसिड, ठीक है, और मोगरिक एसिड। यूजेस की अगर मैं बात करूं तो लेप्रोसी को सही करने में, टीबी, देखो भैया टीबी और घर की बीवी दोनों खतरनाक होती है, तो टीबी को सही करने में भी कौन, ये ऑयल काम आता है। फिर रोमेटिज्म को सही करने में कितने बड़े बड़े फायदे हैं इसके, लेप्रोसी, ट्यूबरक्लोसिस, रोमेटिज्म, पूरी पैथोफिजियोलॉजी आ गई यहाँ पर सबको सही करने में। साथ ही साथ it is also having bactericidal activity, यहाँ पर आप बैक्टीरियो कर लेना, बैक्टीरियोसीडियल एक्टिविटी भी होती है इसके पास, तो बैक्टीरिया को भी ये किल कर देता है, ठीक है। बात करते हैं इसके प्रिजर्वेशन और स्टोरेज की, तो इसको हम स्टोर करते हैं कूल और डार्क प्लेस में, साथ ही साथ इसे हम स्टोर करते हैं वेल क्लोज कंटेनर में। तो ध्यान रखना ये वेल क्लोज कंटेनर तो आपको यूज करना ही है हर जगह, क्योंकि अगर आपने ओपन कंटेनर में रख दिया, ठीक है, तो एनवायरनमेंट से क्या होगा, उसमें इम्प्योरिटी आ सकती है। तो हमें क्या करना है, जो हमारा कंटेनर हो ना, उस कंटेनर को एकदम वेल क्लोज रखना है ताकि एनवायरनमेंट से कोई भी इम्प्योरिटी ना आए और हमारे अंदर का प्रोडक्ट जो है खराब ना हो। तो ये भी आपको बताना है कि वेल क्लोज कंटेनर में क्यों रखते हैं, क्योंकि अगर ओपन कंटेनर में रखा तो इम्प्योरिटी आ जाएगी, हमारा प्रोडक्ट खराब हो सकता है, इसलिए हमें इसे वेल क्लोज कंटेनर में रखना है। साथ ही साथ कूल प्लेस और डार्क प्लेस में क्यों रखना है, क्योंकि कूल प्लेस में बैक्टीरिया की ग्रोथ कम होती है और डार्क में वो खराब नहीं होते, क्योंकि अगर आपने सनलाइट में रख दिया तो प्रोडक्ट आपका खराब हो सकता है, तो आप डार्क में रखो। और कूल में क्यों रखना है, क्योंकि कूल में बैक्टीरिया की ग्रोथ कम होती है, तभी तो आप खाने को फ्रीजर में रखते हो, फ्रीज में रखते हो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका wool fat. तो यहाँ पर मैंने सिनोनिम दे रखा है जैसे लैनोलिन, ठीक है, एजनिन, बायोलॉजिकल सोर्स दे रखा है ओविस एरिस, ये एक शिप है जिससे आपको मिलेगा fat, wool fat. फैमिली आपको दे रखी है बॉविडी। जियोग्राफिकल सोर्स आपको दे रखा है कहाँ कहाँ आपको देखने को मिलता है, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया। अब देखो सबसे मेन बात कि ये प्रिपरेशन कैसे है इसकी, क्योंकि मेनली आपको क्या लिखना है, प्रिपरेशन से भी लिखनी है। तो देखो सबसे पहले wool is cut and wash with a soap. सबसे पहले हमने क्या करा, वूल को कट करा, वॉश करा, सोप से वॉश करा, एकदम अच्छे से धो दिया। उसके बाद an emulsion of wool fat called wool grease takes place in water. उसे हमने कहाँ रख दिया, वाटर में रख दिया। नेक्स्ट हमने क्या करा, now cracking the emulsion with sulphuric acid. अभी हमने क्या करा, इमल्शन को क्रैक किया, जो इमल्शन वहां बन रहा था उसे क्रैक किया, और उसे हम क्रैक कैसे करेंगे, with the help of sulphuric acid H two S O four. तो एच टू एस ओ फोर को ऐड करेंगे ताकि, ताकि जो है इमल्शन जो है क्रैक हो जाए। तो cracking the emulsion with the help of sulphuric acid. अब क्रैकिंग करने के बाद क्या होता है, हमें ये तो पता लग गया कि हमने इमल्शन को क्रैक कर लिया with the help of sulphuric acid. तो वहां से रो लेनोइन, रो लेनोइन हमने सेपरेट कर लिया, ठीक है, रो लेनोइन को हमने वहां से सेपरेट कर दिया। अब लेनोइल को आप क्या बोल सकते हो, वुल ग्रीस, जो कि फ्लोट होता है on the upper layer and fatty acid are dissolve in the lower layer. देखो एक होती है लोअर लेयर, एक होती है अपर लेयर। अपर लेयर में क्या देखने को मिलेगा, लेनोलिन, और लोअर लेयर में फैटी एसिड। तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा फैटी एसिड और अपर लेयर में आपको देखने को मिलेगा लेनोइन, ठीक है। अब जो लेनोलिन है, इस लेनोलिन को आप प्यूरिफाई करो, ट्रीट करो सोडियम परऑक्साइड से। तो जो लेनोलिन है उसको आपने प्यूरिफाई किया और ट्रीट किया सोडियम परऑक्साइड से। फाइनली आपकी ब्लीचिंग जो है डन हो गई, और ब्लीचिंग डन होने के बाद आपको आपका प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो सबसे पहले वुल को कट करो, वॉश करो सॉप से, फिर wool fat लो, उसका इमल्शन लो, फिर उसको वाटर में डालो। अब उस इमल्शन को क्रैक करने के लिए आप सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करो, फिर लेनोलिन को सेपरेट करो, और जैसे लेनोलिन सेपरेट हुआ, लेनोलिन जो है अपर लेयर पे दिखेगा, फैटी एसिड लोअर लेयर पे दिखेगी। लेनोलिन को आपने क्या करना है, प्यूरिफाइड करना है। किससे प्यूरिफाइड करोगे, सोडियम परऑक्साइड की मदद से। ब्लीचिंग वगैरह करो, आपका काम हो जाएगा। नाउ नेक्स्ट इसके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखे हैं, जैसे कलर इसका येलो होता है, व्हाइटिश येलो। साथ ही साथ आपको यहाँ पर ऑर्डर, टेस्ट और सॉल्युबिलिटी दे रखी है, जैसे ये इनसॉल्युबल होता है वाटर में और सॉल्युबल होता है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में। साथ ही साथ आपको यहाँ पर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट दे रखे हैं। केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की जो आपका wool fat है उसके साथ आपको क्या-क्या मिलेगा, तो कोलेस्ट्रॉल है, आइसोकोलेस्ट्रॉल है, एस्टर ऑफ ओलिक एसिड है, साथ ही साथ लेनोसेरिक है। तो कई तरह के आपको केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट देखने को मिलेंगे wool fat के साथ। नाउ नेक्स्ट आपको दे रखा है इवेलुएशन टेस्ट। तो देखो इवेलुएशन टेस्ट में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको wool fat लेना है और वी कैन से आपको सैंपल लेना है। उस सैंपल के साथ आपको क्लोरोफॉर्म ऐड कर देना है। तो सबसे पहले हमने सैंपल लिया, सैंपल के साथ हमने क्लोरोफॉर्म को ऐड कर दिया और मिक्स कर दिया। अब उसके बाद हमें क्या करना है, वन एम एल एसिटिक एनहाइड्राइड डालना है और दो drop H two S O four के डालनी है। तो सबसे पहले wool fat लिया, उसे क्लोरोफॉर्म के साथ मिक्स कर दिया, wool fat बोल लो या फिर सैंपल बोल लो। उसके बाद एक एम एल एसिटिक एनहाइड्राइड डाल दिया, दो ड्रॉप सल्फ्यूरिक एसिड की डाल दी। फाइनली आपको मिलेगा डीप ग्रीन कलर। और अगर डीप ग्रीन कलर है तो मतलब वहां पे कोलेस्टेरॉल है, और कोलेस्टेरॉल भी तो होता है हमारे इसमें wool fat में देखो मैंने बताया केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में कोलेस्ट्रॉल, तो इस तरह से हमने पता लगा लिया कोलेस्ट्रॉल है मतलब ये वही है, ठीक है। स्टोरेज की मैंने आपको बताई दी कि कूल में, ड्राई प्लेस में और वेल क्लोज कंटेनर में रखते हैं। नेक्स्ट आपको इसके यूजेस दे रखे हैं, तो ये यूज होता है as a emollient, also use in the preparation of skin creams. अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट दे रखा है जिसका नाम है bees wax. तो bees wax का यहाँ पे मैंने वापस सिनोनिम दे रखा है, जैसे वाइट bees wax वगैरह। बायोलॉजिकल सोर्स दे रखा है कि आपको ये कहाँ से मिलेगा, तो bees wax से, नाम से पता लग रहा है बी से मिलेगा, मधुमक्खी से मिलेगा, तो ये आपको मिलेगा एपिस मेलीफेरा से। कहाँ से मिलेगा? एपिस मेलीफेरा से। तो बायोलॉजिकल सोर्स क्या हो गया bees wax का? एपिस मेलीफेरा। तो ध्यान रखना ये आपसे टू टू मार्क्स में पूछ सकते हैं कि bees wax का बायोलॉजिकल सोर्स क्या है, bees wax की फैमिली क्या है, तो फैमिली है इसकी एपिडी, ठीक है। अब इसकी ज्योग्राफिकल सोर्स की बात करूं तो ज्योग्राफिकल सोर्स में इंडिया तो हर जगह है, तो इंडिया तो आपको लिखना है, साथ ही साथ फिर आप फ्रांस, इटली, कैलिफोर्निया, अफ्रीका वगैरह लिख दो, ठीक है। नेक्स्ट आपको प्रिपरेशन करनी है कि इसकी प्रिपरेशन होती कैसी है, तो ये कैसे बनता है bees wax. सबसे पहले आपको क्या करना है, हनी कॉम, मधुमक्खी का छत्ता मेल्ट करो, बॉइलिंग वाटर में डालो, वैक्स को मेल्ट करो, फिर उसे कूल करके सोलिफाई करो। जो यहाँ से आपको वैक्स मिलेगा उसको आपको क्या करना है, मेल्ट करना है। और जैसे ही वैक्स को मेल्ट किया ना, अब उसे ठंडा करो, फूक मार के मत करना, ठंडा कर देना बस। और ठंडा करने के बाद उसको क्या कर दो, सॉलिडिफाइड हो जाएगा वैसे ही वो। तो वैक्स जो मेल्ट हुआ था उसको ठंडा करा, ठंडा करने के बाद वो कैसा हो गया, सॉलिडिफाइड हो गया। फिर वहां से वैक्स रिमूव करके ब्लीचिंग करनी है एच टू ओ टू से या फिर के एम एन ओ फोर से। ब्लीच करने से क्या होता है, उड़ जाता है। तो फाइनली हमें क्या मिल जाएगा, वहां से bees wax मिल जाएगा। तो इस तरह से हनीकॉम्ब लो, उसको बॉइलिंग वाटर में डालो, उसको मेल्ट करो, मेल्ट करने के बाद जो वैक्स मेल्ट होता है उसे कूल करो, कूल करके उसे सॉलिडिफाइड करो, फिर वैक्स को रिमूव कर दो with the help of bleaching. Bleaching किससे करोगे, एच टू ओ टू या K M N O four. Finally आपके पास bees wax जो है ऑब्टेन हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर यहाँ पे लिखे हैं, कलर जैसे white yellow, odour honey like, taste waxy, solubility की बात करूँ soluble in organic solvent, insoluble in water. Chemical constituent इसके साथ आपको क्या क्या देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पे मैंने लिखा है सेरोलिन, पामिटेट वगैरह वगैरह। एवेल्युएशन की बात करूँ तो सबसे पहले वैक्स का एवेल्युएशन करना है, तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, सैंपल, क्योंकि हमें पता नहीं है कि वो वैक्स है, तो सैंपल लिख सकते हैं। सैंपल लिया, कॉस्टिक सोडा सॉल्यूशन में डाला, दस मिनट तक उसे रखा, कूल करा, अगर यहाँ पर कोई भी टर्बिडिटी नहीं आई तो मतलब बहुत बढ़िया, आपके पास वैक्स ही था। तो टर्बिडिटी नहीं आनी चाहिए, टर्बिडिटी का मतलब होता है धुंधलापन, धुंधलापन नहीं आना चाहिए आखिरी में, तभी हम मानेंगे कि यहाँ पर क्या है, आपका वैक्स है। तो सबसे पहले सैंपल लो, सैंपल को कॉस्टिक सोडा सॉल्यूशन में डालो, दस मिनट तक कूल करो, कोई टर्बिडिटी नहीं आनी चाहिए।
यूजेस की बात करूं, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कैंडीज, कैंडीज बनाने में, ऑइंटमेंट बनाने में, लिपस्टिक बनाने में, फेस क्रीम्स बनाने में, कई तरह से ये काम आता है। कैंडीज ले लो, ऑइंटमेंट ले लो, लिपस्टिक ले लो, फेस क्रीम्स ले लो। ये आपका नेक्स्ट लेक्चर रहेगा नेचुरल एलर्जन। तो आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। यहाँ पर हमने अभी तक प्राइमरी मेटाबोलाइट्स में carbohydrate, protein, enzyme, lipid cover कर दिया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम मेरीन ड्रग कवर करेंगे। फिर ये जो आपका रिमेनिंग पोर्शन है इसको कवर करके यूनिट फिफ्थ कंप्लीट करेंगे, खत्म करेंगे। यूनिट फोर हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप ज्वाइन कीजिए Telegram. Telegram ओपन कीजिए, वहाँ सर्च कीजिए Depth of Biology और चेक कीजिए Telegram के पिन मैसेज, आपको वहाँ से नोट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ इंस्टाग्राम से भी ज्वाइन हो जाना, क्योंकि इंस्टाग्राम पे मैं आपको डेली अपडेट और मीम्स अपलोड करता हूं जो कि आपके डेली लाइफ से काफ़ी ज़्यादा रिलेटेबल होंगे अगर आप फार्मेसी एस्पिरेंट हैं तो। तो आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.